हेलो दोस्तों, welcome back to another pets vlog। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। दोस्तों मैं एक्चुअली एक जगह पर घूमने के लिए आया हूँ। तो देखिए इतना खूबसूरत जगह है और पीछे देखिए बादल, एक्चुअली बारिश हो रहे हैं। मैं आज ऐसा जगह पर आया हूँ ना जहाँ से आप लोगों को जाने का मन नहीं करेगा। देखिए इतना खूबसूरत इलाका है। यहाँ पर देखिए शेप का एक झुंड यहाँ पर देख सकते हैं, कितना खूबसूरत लग रहा है ना। ये देखिए काफ़ी अच्छी जगह पर आया हूँ, काफ़ी ब्यूटीफुल प्लेस है।
A few moments later.
दोस्तों यहाँ पर थोड़े समय बारिश हुआ एंड देख सकते हैं खेत में पानी जम गया है। यहाँ पर देखिए कितने सारे पानी हो गए हैं। और यहाँ पर जो बछड़ा बछड़ी गाय बैल देख रहे हैं ना, ये सब बारिश में नहाया है। ये देखिए कितना खूबसूरत जगह है। यहाँ पर तो पहाड़ नज़र आ रहे हैं और ये लोग दोस्तों मछली पकड़ने के लिए जा रहे हैं। इधर ही एक नदी है एंड यकीन मानिए दोस्तों यहाँ पर आके ना मुझे बहुत ही अच्छे लग रहे हैं एंड दिल खुश हो गए हैं। सच में बहुत ही खूबसूरत इलाका है। अरे कितना खूबसूरत साउंड निकाला यार। एक्चुअली ये बछड़ा अपने माँ को ढूंढ रहे हैं एंड मुझे पता है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग गाय देखना, बछड़ा बछड़ी देखना पसंद करते हैं। एक्चुअली दोस्तों मैं घर वापस जा रहा हूँ एंड ये जो रास्ता है ना दोस्तों काफ़ी खूबसूरत रास्ता है। देख सकते हैं आप लोग कितना खूबसूरत रोड है ये। एक्चुअली यहाँ पर जो लोग फिशिंग कर रहे हैं ना, ये देखने में काफ़ी खूबसूरत लगा एंड वाकई में ये जगह काफ़ी स्पेशल है। तो मैं घर वापस जा रहा हूँ एंड घर जाके मैं आप लोगों के साथ मिलता हूँ। तो दोस्तों मैं फाइनली घर आ चुका हूँ एंड पता नहीं सभी pets किस हालत में हैं। तो देखिए मैं आ चुका हूँ pet की रूम में। तो सबसे पहले ड्रेस वगैरह चेंज करते हैं एंड उसके बाद ही हम vlog बनाएंगे। मीठू दोस्तों जो मीठू है ना वो मुझे देख के काफ़ी खुश हो गए हैं। यहाँ पर देखिए मीठू, हेलो मीठू, हेलो, ओ मीठू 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 मीठू, हेलो मीठू, हाँ मीठू बेबी, हेलो मीठू मीठू, हाँ मीठू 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 मीठू, ये देखिए, हाँ मीठू मीठू, मीठू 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 मीठू, देखिए कितना खूबसूरत आवाज़ निकालते। ये देखिए मीठू। यकीन मानिए दोस्तों, जब मैं घर से निकालता हूँ ना तो ये मीठू काफ़ी ज़ोर से आवाज़ निकालते हैं, काफ़ी चिल्लाते हैं, काफ़ी शोर मचाते हैं, यानी कि ये मुझे कहीं नहीं जाने देते हैं। तो इसको हम घर पर रख के बहुत दूर गया था और मुझे देख के ये काफ़ी खुश हो गए हैं। मीठू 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 मीठू, गुस्से हो क्या? गुस्से हो, गुस्से हो मीठू। एक्चुअली दोस्तों ये है मेहताब, आप सभी को पता है, ये जब भी यहाँ पर आते हैं एंड ये सिर्फ इस एक्वेरियम को देखते हैं। ये देखिए अभी भी देख रहे हैं और यहाँ पर आके बोलते हैं कि ये काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। मेहताब, क्या ये खूबसूरत है? खूबसूरत है ये? अच्छा, इसका कहना है कि ये काफ़ी खूबसूरत है एंड ये इस मछली को ज़्यादा पसंद करते हैं। ठीक है, वाकई में काफ़ी खूबसूरत है, देख सकते हैं आप लोग। दोस्तों टर्टल्स को ना प्रोटीन की ज़रूरत होती है, सो मैं यहाँ पर थोड़ा ये देने वाला हूँ। और देखिए ये लोग इस बास्किंग एरिया के अंदर है एंड यहाँ पर मैं ये डालने वाला हूँ और जैसे ही ये दिखेगा ना तो बाहर आ जाएगा। यहाँ पर रख दिया एंड आप लोग ध्यान से देखिए वो लोग बाहर आएगा। फाइनली दोस्तों बेबी टर्टल्स खाना शुरू किया है, देखिए कितना मज़े से खा रहे हैं यार। और ये देखिए दूसरा आ गया, क्या बात है, अभी तो लड़ाई होगा पक्का। ये देखिए फिर से खाया एंड वो भी खा रहे हैं, देखिए आप लोग, ये देखिए खा रहे हैं और काफ़ी मज़े से खा रहे हैं यार। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना दोस्तों। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और मैं चुपके से वीडियो कर रहा हूँ क्योंकि मुझे देख के ये लोग भाग जाते हैं। एंड ये देखिए, अरे पूरा खा लिया यार, क्या बात है।
तो चलिए pets को देख लेते हैं सभी ठीक ठाक है या नहीं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है मेल, ये काफ़ी शांत है। एंड यहाँ पर है बेबी वाइट रेड एंड ये फीमेल है, आप सभी को पता है। एंड देखिए ये तो यहाँ पर बैठ गया, पानी को ख़त्म किया है तो अभी पानी भी देना होगा। एंड ये देखिए केस थोड़ा गंदा किया है, इनको साफ करना होगा। और ये तो यहाँ पर आ गया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। और एक बात आप लोग ध्यान से देखिए, ये जो बेबी वाइट रेड है ना, काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं यार। ये देखिए माँ के बराबर हो चुका है। गाइस यहाँ पर ना एक बहुत ही खूबसूरत सा नेस्ट बनाया है जो मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूँगा। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ खोल के। ये देखिए मैं यहाँ पर जो कोकोनट का फाइबर है ना वो डाला था। एंड गाइस ध्यान से देखिए यहाँ पर कितना खूबसूरत सा घर बनाया है। ये देखिए, ये देखिए, पता नहीं कहाँ पर ये बच्चे देने वाली है, लेकिन घोंसला बनाई है, देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए, ठीक है, तो इसको तोड़ने का कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर ऐसे ही रखता हूँ। ये बहुत ही जल्दी बच्चे देने वाली है। एंड मुझे क्या करना होगा, इस रूम को एंड सभी केस को साफ़ सुथरा करना होगा। तो आज सब कुछ साफ करना होगा। पर है बजिस का जो केस है ना दोस्तों काफ़ी छोटा है एंड बहुत ही जल्दी यानी कि कुछ दिन के अंदर ही मैं एक्चुअली जो बर्ड्स का, Rabbit का, Guinea pigs का जो बटर है सबका घर बनाने की इच्छा है। एंड गाइस यहाँ पर मैं बनाऊंगा जो बर्ड कॉलोनी है, ठीक है। यहाँ पर इन लोगों को काला चना खाने के लिए दिया गया था और खाया है एंड थोड़ा बचा हुआ है। एंड बाकी जो Guinea pigs है यहाँ पर है, यहाँ पर ग्रास वगैरह दिया गया था। और बटर के जो बच्चे ना दोस्तों वो यहाँ पर है, ये देखिए यहाँ पर है लोग। और ये भी कुछ दिन के अंदर ही बड़े बड़े हो गए हैं, बट इसका जो ग्रोथ है वो कम हुआ है। और यहाँ पर देखिए हमारा जो गाय है वो सो गई है। एक्चुअली ये थोड़ा वीक है, सो ये बहुत ही जल्दी सो जाती है, बट ये काफ़ी हेल्दी है, सो ये ज़्यादा समय तक खड़ी रहती है। और आज हमने क्या किया, दोनों बछड़ा और बछड़ी को देखिए एक ही जगह पर बांधा गया है। ये देखिए आराम से ये लोग सो रहे हैं। तो यहाँ पर जो बेबी डक्स है इनको छोड़ देते हैं, ठीक है। ये देखिए मैं इनको छोड़ दिया एंड देख सकते हैं कितना बड़ा बड़ा हो गया है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत लग रहा है।
हाँ हाँ हाँ, एक्चुअली इन बच्चे को ना भूख लगा है इसलिए ऐसा कर रहे हैं। एंड गाइस यहाँ पर इन बच्चे की माँ आ गई है, अभी तो पानी में लेके चले जाएगी। अरे अभी तो और ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। एंड यहाँ पर मैं तब क्या कर रहे हो, ये देखिए दोस्तों, आप लोगों में से बहुत सारे लोग मुझे ये क्वेश्चन किया है कि मैं इन बच्चे को माँ के साथ क्यों नहीं रखता हूँ। तो एक्चुअली बात यह है कि ये जो माँ है ना, बच्चे को लेकर ये पानी में जाती है, सो इन बच्चे जो है ना भीग जाते हैं एंड ठंड लग सकते हैं, इसलिए हम बच्चे को माँ के साथ नहीं रखते हैं, यही एक रीज़न है। ये देखिए दोस्तों, ये अपने बच्चे को पानी में ले जा रहे हैं। ये देखिए, जो बोला था वही हुआ। ये देखिए सभी बच्चे पानी में उतर गए हैं। ये देखिए क्या बात है। ठीक है, इनको थोड़ा समय पानी में रहने देते हैं। दोस्तों मैं इस बच्चे को यहाँ पर रखा, हालांकि इसका भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। एक्चुअली विदाउट एनी रीज़न मैं कुछ नहीं करता हूँ। तो एक्चुअली वो जब बाहर आ जाती है ना तो क्या करती है, यहाँ पर देखिए ये जो फूड्स वगैरह है, गंदा फूड्स है वाइट रेड का, वो खा लेती है। सो मैं क्या किया, इस केस के अंदर रखा ताकि ये गंदा फूड्स वगैरह खा के अनहेल्दी ना बने, बीमार ना पड़े। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहे, मस्त रहे और इस चैनल के साथ जुड़े रहे। खुदा हाफिज़।